आज जिस केस के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं वो स्कॉटलैंड देश का सबसे भयंकर केस आज भी माना जाता है। जी हां, इतना भयंकर कि उस घर को ही house of the blood नाम से जाना जाता है आज भी। क्या हुआ था इस केस में, बहुत कुछ आज आपको नया जानने के लिए मिलने वाला है, क्योंकि आज आपको एक अलग ही प्रजाति लोगों की मैं बताने वाला हूं। सब कुछ बताऊंगा आपको इस केस के बारे में, लेकिन उससे पहले मेरा नाम है विकी और आप देख रहे हैं mysterious Dunia का एक और बहुत ही कमाल का एपिसोड। आप प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें और कमेंट्स में पिक में लिख दें ताकि कल की वीडियो में मैं आपको शाउट आउट दे दूं। लेकिन उससे पहले मेरी ट्रिगर वार्निंग, क्योंकि आज का ये केस बहुत ज्यादा ग्राफिक होने वाला है और अगर आप उस तरह की चीजों को हैंडल नहीं कर सकते तो इस वीडियो को यहीं छोड़ दीजिएगा। आप कोई और वीडियो जाकर मेरे चैनल की देख सकते हैं। अगर आप हैंडल कर लेंगे तो चलिए मेरे साथ। इस केस को समझने के लिए हमें स्कॉटलैंड की राजधानी ग्लासगो में जाना पड़ेगा और समय था सन 2004 का। अगर आपने कभी थोड़ी बहुत भी हिस्ट्री पढ़ी हो तो आपको पता होगा कि ये वो समय था जब ग्लासगो जैसे शहर को पूरे यूरोप का मर्डर कैपिटल के नाम से भी जाना जाता था, क्योंकि यहाँ आए दिन इतने क्राइम होते थे जिसकी कोई सीमा नहीं थी। लेकिन जो आज मैं आपको बताने वाला हूं उसको देखकर तो पुलिस वाले भी यहाँ हैरान थे। खैर, यहाँ इसी ग्लासगो शहर में सन 1968 में एक एडिथ नाम की इस बच्ची का जन्म हुआ। ये लड़की धीरे धीरे बड़ी होती जा रही थी, इसका पास्ट कैसा रहा इससे हमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम तब की बात करते हैं जब यहाँ एडिथ 18 साल की हो चुकी थी, जब यहाँ ये एडिथ पहली बार प्रेग्नेंट हुई और इसको एक लड़का भी हुआ। इसका बाप कौन था ये मुझे आज तक पता नहीं चल पाया, लेकिन यहाँ जो बच्चा इसने पैदा किया था उसका नाम इसने जॉन रखा। एडिथ को अपने बच्चे जॉन से बहुत ज्यादा प्यार था। बेशक यहाँ एडिथ के पास पैसा कुछ नहीं था, वो खुद यहाँ अपनी रातें सड़कों पर बिता रही थी और साथ ही अपने बच्चे को भी अपने साथ ही सड़क पर सुला रही थी। अब क्योंकि यहाँ एडिथ के पास पैसा नहीं था तो उसे अपने बच्चे को खिलाने के लिए कई बार चोरी चकारी भी करनी पड़ रही थी और यहां तक कि वो कई बार प्रोस्टिट्यूशन जैसे काम भी कर रही थी। पेट तो यहां भरना ही था, अब कुछ भी करके उसे पैसा चाहिए था। लेकिन इसी चोरी चकारी के काम को करते हुए कई बार यहां एडिथ को पुलिस वाले भी झप कर ले जाते। बहुत बार यहां एडिथ जेल के अंदर गई, बाहर आई, बाहर आते ही वो अपने बच्चे को वापस संभाल लेती। मैंने बहुत जानने की कोशिश करी कि वो जब जेल में जाती थी तब वो अपने बच्चे को कहाँ छोड़कर जाती थी। हो सकता है वो या तो किसी शेल्टर होम में छोड़कर जाती हो, क्योंकि यहाँ दूसरा तो कोई उसके पास चारा ही नहीं था, क्योंकि यहाँ एडिथ का कोई परिवार इस ग्लासगो शहर में नहीं रहता था, तो मजबूरन यहाँ उसे अपना बच्चा जरूर किसी शेल्टर होम में ही छोड़कर जाना पड़ रहा था। और जब वो वापस आती, शेल्टर होम से अपने बच्चे को वापस उठाती और दोनों फिर से सड़कों पर रातें बिता रहे थे। इस पॉइंट पर आते आते आप यहाँ समझ सकते हैं कि एडिथ की हालत बहुत ज्यादा बुरी थी और इसी बुरी हालत में सड़कों पर सोते हुए ही एडिथ को एक आदमी मिला जिसका नाम डेविड जेलेस्पी था और ये डेविड जेलेस्पी भी बेगर ही था। ये भी एडिथ के साथ ही सड़कों पर ही सोया करता था, कभी किसी चौराहे पर कभी किसी चौराहे पर मांग कर खा लिया, अपना काम चला रहा था। लेकिन जब यहाँ उसे एडिथ मिली तो अब ये तीनों मिलकर, यानी कि एडिथ अपने बच्चे के साथ मिलकर और डेविड जेलेस्पी के साथ मिलकर अभी रोडों के ऊपर मांग मांग कर खा रहे थे। कभी मौका लगता तो ये तीनों मिलकर कोई छोटी मोटी चोरी चकारी भी कर लेते। लेकिन यहाँ अब फाइनली इन तीनों को एक परिवार जैसा फील हो रहा था। डेविड जेलेस्पी यहाँ पर एडिथ और उसके बच्चे का एक बाप की तरह ख्याल रख रहा था। जल्दी ही यहाँ डेविड एडिथ को डेट भी करने लगा। एडिथ और डेविड का रिलेशन बहुत अच्छा चल रहा था और जल्दी ही यहाँ डेविड ने एडिथ को अपने दो दोस्तों के साथ मिलवाया। ये दोनों दोस्त डेविड के बहुत ज्यादा बूढ़े थे, जिनकी उम्र यहाँ इकसठ और इकहत्तर सालों की हो चुकी थी और यहाँ इकसठ साल वाले दोस्त का नाम था इयन और इकहत्तर साल वाले दोस्त का नाम था एंथनी कॉयल। इन दोनों ही बुजुर्गों का यहाँ तलाक हो चुका था, इनके कोई बच्चे वगैरह नहीं थे, दोनों की लाइफ एक जैसी थी, इसलिए यहाँ दोनों एक साथ रहा करते थे। पिछले बहुत लंबे टाइम से दोनों दोस्त थे और दोस्त थे तो ये काम धंधा भी कुछ खास नहीं करते थे, दोनों रिटायर हो चुके थे। इस उम्र में कोई काम धंधा वैसे ही नहीं होगा और ना ही कोई इन्हें काम धंधा देगा। खैर यहाँ जैसे तैसे इनका पेंशन के सहारे अपना घर चल ही रहा था और कभी कभी ये मिलने के लिए अपने दोस्त डेविड को भी बुला लेते थे और डेविड यहाँ अपने पार्टनर यानी कि एडिथ और उसके बच्चे को भी साथ में ले जाया करता था इन दोनों से मिलवाने के लिए। इयन और एंथनी ने मिलकर ग्लासगो के ही एक बिल्डिंग में एक अपार्टमेंट किराए पर लिया हुआ था और जो कि अभी आप बिल्डिंग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी बिल्डिंग में यहाँ पर इयन और एंथनी रहा करते थे। सब कुछ यहाँ पर सही चल रहा था, लेकिन तब समय आया सन 2004 जनवरी का। मुझे नहीं पता कि उससे पहले एडिथ ने और क्या-क्या कांड किए थे, लेकिन यहाँ जनवरी 2004 में एडिथ को पुलिस वालों द्वारा फिर से झपा गया, क्योंकि यहाँ एडिथ ने किसी के साथ मार पिटाई करी थी और बहुत गंदी तरह उसे मारा पीटा था। अब किसको मारा पीटा, क्यों मारा पीटा, उसके बारे में भी मैंने जानने की कोशिश करी, लेकिन मुझे ऑनलाइन कहीं भी कुछ पता नहीं चल पाया। खैर यहाँ पुलिस वालों ने जनवरी 2004 में 36 साल की एडिथ को झप लिया था और उसे कोर्ट द्वारा उसी टाइम पर पहले ही ट्रायल में 9 महीनों की सजा भी सुना दी गई। अब क्योंकि यहाँ पर एडिथ को फिर से जेल जाना था तो उसने अपने बच्चे को फिर से डेविड के हवाले ना करते हुए एक शेल्टर होम के अंदर जमा करवा दिया और वो अब खुद जेल जा चुकी थी। जैसे यहाँ एडिथ जेल गई, डेविड ने अपने आप को सुधारना शुरू कर दिया। उसने अलग-अलग जगहों पर छोटे-मोटे काम धंधे करने शुरू कर दिए। एक होटल के अंदर, एक सस्ते से होटल के अंदर एक रूम भी यहाँ रेंट पर ले लिया जिसके अंदर वो खुद जाकर रह सकता था। वो खुद एक बेघर इंसान नहीं था। उसने सोच लिया था कि जैसे ही 9 महीनों बाद एडिथ जेल से बाहर आएगी तब उसको वो अपने साथ इस कमरे में ही रखेगा। बहुत अच्छा प्लान वो एडिथ के लिए कर रहा था और दिन आ चुका था 16 अक्टूबर 2004 का, जब फाइनली एडिथ की सजा पूरी हो चुकी थी और अब उसे जेल से बाहर आना था। इस दिन यहाँ शाम होते होते एडिथ के जेल से बाहर आने के भी नोटिस जारी हो चुके थे और यहाँ एडिथ ने जेल से ही फोन करके डेविड को बताया कि शाम होते होते वो जेल से बाहर निकल जाएगी और वो तुमसे आज मिलने वाली है। डेविड बहुत ज्यादा खुश था, लेकिन यहाँ डेविड ने फोन पर एडिथ को कहा कि वो एडिथ का वेट कर रहा है और एडिथ तुम जेल से बाहर निकलते ही सीधा इयन और एंथनी वाले अपार्टमेंट में आ जाना, क्योंकि वो यहीं पर बैठकर दारू वगैरह पी रहे हैं काफी देर से। आज तुम्हारे आने की खुशी में एक सेलिब्रेटरी पार्टी हम करते हैं। अब यहाँ जो 9 महीने से एडिथ अंदर बंद थी उसको भी यहाँ दारू की तलब लगी हुई थी। उसने कहा ठीक है, बहुत अच्छा विचार है, मैं यहाँ सीधा ही जेल से बाहर निकलकर टैक्सी पकड़कर इयन और एंथनी वाले घर पर पहुंच जाऊंगी, तुम मुझे वहीं पर मिलना। एडिथ यहाँ जेल से बाहर निकली, उसने टैक्सी करी, वो सीधा यहाँ शाम होते होते इयन और एंथनी वाले घर पर पहुंच चुकी थी और वो सीधा अब एंटर कर गई। अब यहाँ टेबल पर ये चार लोग बैठ चुके थे, एडिथ, एंथनी, इयन और डेविड। चारों ने यहाँ मिलकर दारू वगैरह फिर से पीनी शुरू करी। अब क्योंकि यहाँ पर डेविड, एंथनी और इयन तो पहले से ही दारू पी रहे थे, उनको नशे ज़्यादा हो चुके थे। एडिथ ने भी यहाँ जल्दी जल्दी अपने पैक बनाने शुरू कर दिए और पैक बनाते बनाते उनको पता ही नहीं चला कि कब थोड़ा सा टाइम बीत गया और कब यहाँ पर उनकी दारू भी खत्म हो गई। अब क्योंकि यहाँ दारू खत्म हो चुकी थी, चारों यहाँ दारू के नशे में भंड हो चुके थे।
अब यहाँ पर सवाल उठता था कि दारू और चाहिए, अब और जाकर दारू लेकर कौन आएगा। सीधा सीधा यहाँ इन चारों के बीच में बहस होने लगी, क्योंकि यहाँ चारों ही जेब से नल्ले थे, इनकी जेब में कोई पैसा नहीं था। अब कौन तो यहाँ नशे में बाहर जाएगा, ठेके तक जाएगा, ठेके से दारू लेगा और वापस आएगा और अपनी जेब से पैसे भी लगाएगा। चारों के बीच में ये बात अब डिस्कस होने लगी। चारों वेट कर रहे थे कि कौन हाँ करेगा, कौन सीधा अपना हाथ उठाएगा और कहेगा कि हाँ मैं जाकर अभी दारू लेकर आता हूँ, लेकिन चारों में से किसी ने ही हाथ नहीं उठाया। एडिथ यहाँ अपने बॉयफ्रेंड डेविड को देख रही थी कि कम से कम वो तो यहाँ पर हाथ उठाकर कहे कि हाँ मैं जाकर दारू लेकर आता हूँ, क्योंकि एडिथ अब 9 महीने से जेल में बंद थी और उसकी आज वो पार्टी सेलिब्रेट कर रहे थे, लेकिन यहाँ पार्टी में दारू ही खत्म हो चुकी थी। एडिथ यहाँ डेविड के मुंह की तरफ देखकर बोली कि हाँ बस हक दिया, दारू खत्म कर दी, अब जाकर दारू लेकर आओ। डेविड बोल रहा है कि नहीं मेरे पास तो पैसे नहीं है, मैं कैसे लेकर आऊं, और पहले भी मैं ही लेकर आया था। इयन और एंथनी बोल रहे हैं कि नहीं हमने तो यहाँ अपना घर दे रखा है तुमको, चखने का जुगाड़ भी हमने किया है, अब हम ही जाकर दारू फिर से लेकर आए। एडिथ यहाँ खुद ये बोल रही है कि मैं पिछले 9 महीने से जेल में बंद थी, मैंने कोई काम धंधा नहीं किया, मेरे पास कोई पैसा नहीं है, तो मैं तो वैसे ही नहीं जा सकती लेकर, तो तुम तीनों में से ही किसी एक को आनी पड़ेगी। तब यहाँ एडिथ, जिसे अभी तक ये लग रहा था कि उसके दोस्तों ने उसके लिए पार्टी ऑर्गेनाइज की है और वो अंदर से बहुत ज्यादा खुश लग रही थी, वही एडिथ अब यहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्सा हो चुकी थी। वो इन तीनों के ऊपर अब चिल्लाने लग गई कि तुम्हारे पास इतने भी पैसे नहीं होते कि बंदा आराम से बैठकर दारू तो पी सके। जिसके बाद यहाँ वो चिल्लाते चिल्लाते कुर्सी से उठी, अपनी कुर्सी को ही साइड में फेंक कर मारा। वो सीधा यहाँ किचन में गई और किसी को नहीं पता था कि वो किचन में क्यों गई है, जबकि यहाँ एडिथ सीधा किचन में जाकर एक चाकू उठाकर लेकर आई और सीधा यहाँ डेविड के पास आ गई। डेविड का उसने चेहरा पकड़ा और कहा कि तू तो मेरा बॉयफ्रेंड है, तू तो ऐसा मत कर, कम से कम तू तो मेरे लिए दारू लेकर आ सकता था। अब डेविड बेचारा क्या बोले, उसके पास पैसा नहीं था। डेविड इससे पहले कि कुछ बोल पाता, यहाँ एडिथ ने अपना वो चाकू हाथों में पकड़ा और उसके सीधा जांघों में मारना शुरू कर दिया। सीधे पैर वाली जांघों के अंदर ओवर एंड ओवर बार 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 यहाँ एडिथ चाकू मारे ही जा रही थी, मारे ही जा रही थी। और बदकिस्मती से यहाँ उसके कई बार हमारी एक बहुत ही मेन नस होती है जो यहाँ जांघों से निकलते हुए सीधा दिल में आती है और वो बार-बार चाकू उसी नस में जाकर लग रहे थे और इसी वजह से यहाँ उसका खून अब बहुत तेजी से निकलना शुरू हो चुका था। खून इसलिए भी तेजी से निकल रहा था क्योंकि यहाँ इन चारों ने दारू पी रखी थी और हमें पता है कि अगर कोई बंदा दारू पीता है तो उसका खून जल्दी ही पतला हो जाता है कुछ टाइम के लिए। अब क्योंकि यहाँ डेविड का खून भी पतला हो चुका था इसलिए वो और तेजी से बाहर निकलने लग गया। अब ये चीज़ देखकर डेविड के साथ बैठे हुए इयन और एंथनी बहुत ज़्यादा घबरा गए कि आखिर यहाँ इस एडिथ ने कर क्या दिया। नशे के अंदर आकर उसने डेविड को ही चाकू मारने शुरू कर दिए हैं। डेविड यहाँ पर बुरी तरह रोने लग गया, उसने चिल्लाना शुरू कर दिया क्योंकि यहाँ डेविड बुरी तरह घायल हो चुका था। फाइनली यहाँ पर अब एडिथ ने उसको चाकू मारने बंद कर दिए थे, लेकिन अभी तक यहाँ बहुत सारा खून बह चुका था और जो साइड में उसके दोनों बुजुर्ग यानी कि दोनों बूढ़े बैठे हुए थे उनका तो चेहरा ही सफ़ेद पड़ चुका था। वो बार बार देख रहे थे कि एडिथ आखिर कर क्या रही है और जैसे यहाँ एडिथ रुकी, उसने उन दोनों बुजुर्गों की तरफ देखा और अब वो दोनों बुजुर्ग भी उसको बहुत अजीब सी नज़रों से देख रहे हैं। उन्होंने यहाँ एडिथ को पकड़ा और होश में लाने की कोशिश करी और कहने लगे कि आखिर तुमने कर क्या दिया, तुमको अंदाज़ा नहीं है कि ये कितना सीरियस क्राइम तुमने इसके साथ किया है। तब यहाँ पर एडिथ को भी होश आया, उसको अपनी इस मौके की नाजुकता का एहसास हुआ और उसको भी लगा कि उसने गलत कर दिया है। तीनों अब यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि आखिर वो क्या करे, क्या करे जिससे यहाँ डेविड ठीक हो जाए। तीनों यहाँ पर इस फ्लैट में भाग भाग कर अलग अलग कपड़े लेकर आने लगे ताकि यहाँ पर उसकी जांघ को बांध कर यहाँ उसके खून के बहाव को रोका जा सके, लेकिन कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा था। तब यहाँ पर इन तीनों ने मिलकर डिसाइड किया कि वो क्यों ना मदद बुला लें, पुलिस को फोन करें और या फिर एम्बुलेंस को बुला लें जिससे यहाँ डेविड को बचाया जा सके। तब यहाँ एडिथ ने कहा ठीक है ठीक है, मैं अंदर जाती हूँ, अंदर वाले फोन से एम्बुलेंस को कॉल करती हूँ और अभी हमारे लिए मदद आ जाएगी। इयन और एंथनी ने कहा ठीक है, हम यहाँ पर डेविड का ध्यान रखते हैं, तुम जाकर तुरंत ही एम्बुलेंस को फोन कर दो। एडिथ वहां से उठकर अंदर वाले कमरे में गई, वहां उसने फोन उठाया और फोन उसने बजाय एम्बुलेंस को बुलाने के उसने अपने बेटे जॉन को फोन किया, जो कि अब सत्रह साल का हो चुका था। उसने जॉन को फोन किया और यहाँ जॉन को फोन करते उसने सब कुछ बता दिया कि ऐसे ऐसे वो पार्टी कर रहे थे और पार्टी के नशे में भंड होकर उसने डेविड को यहाँ चाकू वगैरह मार दिया और उसका खून बहुत ज़्यादा निकल रहा है। जॉन भी पहले तो घबरा गया ये चीज़ सुनकर, लेकिन उसने कहा ठीक है कोई बात नहीं, मैं अभी आपके पास आता हूँ और देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। जॉन यहाँ एक टैक्सी पकड़कर अब उस फ्लैट के पास पहुंच चुका था, लेकिन वो यहाँ अकेला नहीं आया था। उसने अपने साथ एक अपना दोस्त जिसकी उम्र सोलह साल की थी और जिसका नाम जिमी ग्रे था, उस जिमी को अपने साथ बैठाया था और उस टैक्सी में दोनों लड़के अब यहाँ इस जगह पर पहुंच चुके थे और नीचे से यहाँ वो टैक्सी से उतरे, सीधा ऊपर की तरफ भाग कर गए और उस फ्लैट के अंदर अब पहुंच चुके थे। फ्लैट के अंदर यहाँ दरवाजा खटखटाया। इयन और एंथनी को लग रहा था कि जरूर पुलिस या फिर एम्बुलेंस आ गई होगी। जैसे उन्होंने दरवाजा खोला, सामने यहाँ जॉन और जिमी खड़े थे। इनको सामने खड़ा देखकर इयन और एंथनी बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए। वो फिर से यहाँ एडिथ की तरफ मुड़े और कहने लगे, फिर से हक दिया, क्या मतलब है इन दोनों को यहां पर बुलाने का, ये दोनों यहां पर क्या कर लेंगे आकर, हमें डेविड की जान को बचाना था, तुमको एम्बुलेंस बुलाने के लिए कहा था और तुमने तो इन दोनों नमूनों को बुला दिया है। अब ये जो नमूने यहां पर पहुंचे थे ये भी अजीब ही किस्म के प्राणी थे, क्योंकि यहां जैसे ही ये अपने शेल्टर होम से टैक्सी पकड़कर इस घर तक पहुंचे थे, इनके पास पैसे ही नहीं थे, क्योंकि यहां अब वो टैक्सी में आए थे, टैक्सी वाला भाड़ा तो मांगेगा ही, लेकिन इनके पास देने के लिए पैसे ही नहीं थे। वो टैक्सी वाला नीचे खड़े होकर शोर मचा रहा है, मेरे पैसे लेकर ऊपर वो भाग गए, पैसे लेकर भाग गए, किराया नहीं दिया। नीचे सीन क्रिएट हो चुका है और ऊपर यहाँ अब इयन और एंथनी जॉन और जिमी से लड़ रहे हैं, एडिथ से लड़ रहे हैं कि हमें यहाँ एम्बुलेंस को बुलाना चाहिए था। सब यहाँ भूल ही चुके थे कि डेविड के शरीर से खून निकलता ही जा रहा है, निकलता ही जा रहा है। खैर यहाँ पर अब इस घर के अंदर मुद्दा बन चुका था कि नीचे जाकर अब पैसा कौन देकर आएगा, क्योंकि यहाँ उनको नीचे से आवाजें सुनाई दे रही थी कि वो टैक्सी ड्राइवर बार बार पैसों की डिमांड कर रहा है। सोच कर देखिए आप, इन्होंने क्या किया होगा। अब कोई पैसे देने के लिए थोड़े बहुत ही पैसे देने थे किराए के, तो दारू के जितने नहीं थे तो कोई भी जाकर देकर आ सकता था। लेकिन यहाँ इन पांचों ने मिलकर बहुत ही गजब का प्लान बनाया और अपना छोटा सा दिमाग चलाकर इन्होंने सोचा कि क्यों ना हम पांचों नीचे जाते हैं और उस टैक्सी ड्राइवर को मना कर आते हैं, जबकि यहाँ उनका दोस्त अंदर डेविड वो बेचारा मरने की कगार पर था। ये पांचों उस घर से बाहर निकले, नीचे की तरफ गए और नीचे जाते ही यहाँ वो पांचों अब उस टैक्सी ड्राइवर के ऊपर चढ़ गए कि तुमको यहाँ पहले ही किराया बता देना चाहिए था, इतने लगेंगे इतने लगेंगे, बच्चों के पास पैसे नहीं है, तुमने बच्चों को क्यों बैठाया। ये सब बकवास करते हुए कोई बात नहीं, यहाँ टैक्सी ड्राइवर को तो जैसे तैसे निपटा दिया। अब पांचों यहाँ फिर से इस घर के अंदर ऊपर चढ़ चुके थे। जैसे ये पांचों ऊपर पहुंचे तो इयन और एंथनी ने एडिथ से पूछा कि हमने तुम्हें कुछ देर पहले एम्बुलेंस बुलाने के लिए कहा था, वो एम्बुलेंस को तुमने कॉल किया भी है या नहीं, या फिर तुमने बस इन दोनों बाबूजियों को ही यहाँ बुलाया है, ये दोनों करेंगे क्या आखिर, हमें तो ये समझ नहीं आ रहा, ये दोनों कैसे बचा लेंगे बेचारे डेविड को। तब यहाँ एडिथ ने कहा नहीं, मैंने एम्बुलेंस को फोन नहीं किया है। अब ये चीज़ सुनते ही वो दोनों फिर से हैरान। इयन और एंथनी सोच रहे हैं कि क्या अजीब औरत है, हमने यहाँ एम्बुलेंस को बुलाने के लिए कहा था, इसने तो यहाँ ये दोनों अजीब से नमूने लाकर ही खड़े कर दिए हैं। तब यहाँ इयन और एंथनी ने एडिथ को एक बार फिर से कहा कि अब जाकर बाबूजी आप मिला दो फोन उसको, या फिर हम जाकर मिला देते हैं। तब यहाँ इन पांचों ने फोन मिलाने से पहले सोचा कि क्यों ना हम एक बार डेविड जिलेस्पी को चेक ही कर लें कि क्या वो जिंदा भी है या नहीं, हम एम्बुलेंस भी मंगाए और वो मर भी चुका हो तो इस चीज़ का कोई फायदा नहीं होगा। पांचों भागकर सीधा डेविड जिलेस्पी के पास पहुंचे और यहाँ उसकी सांसों को चेक करने लगे। तब तक यहाँ बहुत देर हो चुकी थी और डेविड जिलेस्पी अब इस दुनिया से जा चुका था। डेविड की मौत की खबर सुनते ही पांचों बहुत ज़्यादा डर गए और यहाँ घर के अंदर भागने लगे कि आखिर ये क्या कर दिया, क्या कर दिया एडिथ, तुमने क्या कर दिया, हम पांचों यहाँ इसमें फंस जाएंगे, ये तो क्राइम सीन अब बन गया है, हम तो यहाँ पार्टी करने के लिए बैठे हुए थे, हमने तो कुछ किया भी नहीं, एडिथ जो भी किया तुमने सब कुछ किया है, हम तो जाकर सीधा पुलिस को बता देंगे। पांचों अब ये चीज़ बातें बोल रहे हैं सब कुछ। इसी भसड़ के बीच में यहाँ एडिथ का बेटा जॉन, उसने अपनी माँ एडिथ को पकड़ा और साइड में लेकर आया और कहने लगा कि हाँ माँ बताओ अब हुआ क्या था आखिर। एडिथ ने सब कुछ बताया जॉन को कि यहाँ दारू खत्म हो गई थी और दारू की वजह से यहाँ मुझे गुस्सा आ गया और मैंने सीधा जाकर डेविड के जांघों में चाकू मारने शुरू कर दिए और उससे उसका खून बहुत ज़्यादा बह गया। अब यहाँ पर सोचने लगा जॉन खुद कि आखिर क्या किया जाए। उसने अपनी माँ को समझाना शुरू कर दिया कि देखो माँ, तुमने तो कर दिया एक सीधा मर्डर और तुम्हारे मर्डर के दो गवाह भी हैं, ये दोनों बूढ़े। तुम आज ही यहाँ पर नौ महीने की सजा काटकर जेल से बाहर आई हो और अगर पुलिस वालों को पता लग गया कि तुमने आते ही इतना बड़ा कांड बैठा दिया है तो लिटरली तुम परमानेंटली ही जेल के अंदर चली जाओगे, तुम कभी बाहर नहीं आ पाओगी। अब ये चीज़ सुनते ही एडिथ बहुत ज़्यादा टेंशन में, उसको जेल नहीं जाना था। तब यहाँ पर इन दोनों ने सोच लिया था कि कुछ ना कुछ तो यहाँ करना पड़ेगा। तब जॉन ने अपनी माँ को समझाया कि देखो माँ, हमने तो नहीं देखा कि तुमने मर्डर किया है, हम तो गवाह बन नहीं सकते, लेकिन यहाँ ये जो दो बूढ़े हैं इयन और एंथनी, इन्होंने जरूर देखा है डेविड को मारते हुए, तो मतलब कि अगर ये केस पुलिस के पास गया तो ये दोनों गवाह बन सकते हैं। अब पहली चुनौती तो हमारे पास ये है कि डेविड की लाश को ठिकाने कैसे लगाएं और दूसरा इन दोनों को चुप कैसे कराएं। एडिथ भी अब यहाँ सोचने लग गई कि आखिर हम यहाँ क्या करें। तब यहाँ पर जॉन ने अपनी माँ एडिथ को आइडिया दिया कि अगर हम इन दोनों को अभी निपटा दें तब क्या होगा, तब तो कोई गवाह ही नहीं बचेगा इस केस के अंदर, अब कोई गवाह नहीं बचेगा और अगर हम इन बाद में इन तीनों की लाश को भी ठिकाने लगा दे तो ना लाश मिलेगी, ना केस बनेगा, ना कोई गवाही पड़ेगी, ना कोई ट्रायल होगा, ना कोई सजा होगी। जिसके बाद यहाँ एडिथ को भी ये प्लान बहुत ज़्यादा जच गया, उसके माइंड में बैठ गया। और अब आप सोच कर देखिए इस घर के अंदर क्या होने वाला था। इसके बाद जो यहाँ इस घर के अंदर भसड़ मची, लिटरली वो किसी मूवी से कम नहीं थी। जॉन ने यहाँ अपने दोस्त जिमी को भी पास में बुलाया, एडिथ को भी यहाँ सामने खड़ा किया और सोचने लगे कि हम तीन हैं, हम तीनों जवान भी हैं, वो दोनों बूढ़े हैं, वो हमसे उम्र में भी बहुत ज़्यादा हैं, वो अपने डिफेंस में कुछ बहुत ज़्यादा तो कर नहीं पाएंगे, इसलिए हम उनके ऊपर बहुत जल्दी ही हावी हो जाएंगे और हमें इन दोनों को मजबूरन निपटाना पड़ेगा। जबकि यहाँ दूसरी तरफ सोफा के ऊपर बैठकर इयन और एंथनी सोच रहे थे कि वो अपने मरे हुए दोस्त डेविड का आखिर करे क्या, हम इसको कैसे वापस जिंदा कर सकते हैं या फिर इस बात को यहीं कैसे दबा सकते हैं। लेकिन उनको तो पता ही नहीं था कि उनके साथ भी कांड बैठाने की तैयारी दूसरे कोने में हो रही है। तब यहाँ ये जो तीनों कोने में खड़े थे, एडिथ, जॉन और जिमी, ये तीनों सोचने लगे कि आखिर पहला मूव कौन लेगा। एडिथ ने कहा मैंने तो अपना काम पहले ही कर दिया था, मैंने तो डेविड को पहले ही मार दिया है। तब यहाँ जॉन ने कहा ठीक है, दूसरा कांड मैं बैठाऊंगा। जॉन सीधा उस ग्रुप से बाहर निकलकर किचन में गया। उसने भी यहाँ पर एक और चाकू उठाया और चाकू को वापस अपने पीछे दबाकर सीधा उस सोफा के पास गया जहां पर इयन और एंथनी बैठे हुए थे। वहां पहुंचकर वो साइड में जाकर उन दोनों बूढ़ों के बैठ गया और उनसे बात करने लगा कि आखिर क्या प्लान कर रहे हैं। इयन और एंथनी जॉन को समझाने लगे कि हमने तो तुम्हारी माँ को कहा था कि एम्बुलेंस बुला लो, अगर तब एम्बुलेंस आ जाती तो ये बच जाता, अब तो यहाँ ये मर गया है, केस भी होगा, सब कुछ होगा। लेकिन यहाँ इससे पहले कि कुछ हो पाता, जॉन ने अपने पीछे से अपना चाकू निकाला और सीधा ही इयन की कॉलर को पकड़कर उसको यहाँ सोफा के ऊपर लेटाया और खुद उसके ऊपर बैठ गया और ऊपर बैठकर यहाँ दूसरे हाथ से चाकू ही चाकू यहाँ उसकी छाती के अंदर मारने शुरू कर दिए। सोच कर देखिए उसका बेस्ट फ्रेंड एंथनी साइड में बैठा हुआ है, उसको अपनी जान की कितनी फिक्र रही होगी। उसको समझ आ चुका था कि यहाँ इयन के ऊपर हमला हुआ है तो उसके ऊपर भी जरूर होगा। इयन के ऊपर हमला होता हुआ देख एंथनी खुद यहाँ सोफा के ऊपर खड़ा हुआ, सोफा से कूदा और भागकर सीधा सामने वाले बेडरूम में गया। बेडरूम का दरवाजा लॉक कर लिया और पीछे यहाँ बेडरूम के ड्रेसिंग टेबल वगैरह रख दिए ताकि कोई अगर दरवाजा खोले तो जल्दी से दरवाजा ना खुले, उसको और टाइम मिल जाए। तब यहाँ इन तीनों का मकसद यानी कि एडिथ, जॉन और जिमी का मकसद था पहले इयन को निपटाना, क्योंकि यहाँ एंथनी तो एक बंद कमरे के अंदर ही था और वो वहां से भागकर जाएगा भी कहां पर, बूढ़ा वो वैसे हो चुका है, उसको तो बाद में देख लेंगे, पहले यहाँ इयन को ही देख लेते हैं। जॉन ने यहाँ पर सैकड़ों बार इयन की छाती के अंदर वार किए। लिटरली यहाँ जॉन ने बेचारे इयन की छाती की जाली ही बना दी थी और उस जाली के हर छेद से यहाँ खून ही खून बाहर निकल रहा था, ऐसे फवारे मार रहा था। पूरा का पूरा जॉन खुद भी खून से लथपथ हो चुका था। साइड में यहाँ डेविड पहले ही मरा हुआ है, अब यहाँ दूसरा मर्डर ऑन the way था। एक पॉइंट वो भी आया जब यहाँ इयन ने तड़पना भी बंद कर दिया, उसके शरीर से सारा खून भी निकल चुका था। तब यहाँ एडिथ और जिमी जो कि साइड में ही खड़े हुए थे वो सामने आए और अब वो तीनों मिलकर यहाँ इयन को चेक करने लगे कि आखिर इयन मरा है या नहीं। तीनों ने मिलकर इयन को हिला डुला कर देखा। अब यहाँ इयन के शरीर में कोई हरकत नहीं थी, लेकिन यहाँ जॉन जिसने अभी अभी इयन को मारा था वो कन्विंस नहीं हो पा रहा था कि इयन अभी तक मर चुका है। उसको इतना मजा आ रहा था कि वो लगा ही रहा, लगा ही रहा, लेकिन अभी तक उसको समझ नहीं आ रहा था कि इयन ने तो दम तोड़ दिया है। तब यहाँ पर उसने अपनी माँ को पूछा कि मुझे नहीं लगता कि ये मर चुका है, लेकिन यहाँ एडिथ उसको समझा रही है कि इसको छोड़ो, आप जाकर सीधा एंथनी को देखते हैं। लेकिन यहाँ इयन मानने के लिए तैयार नहीं है। उसने कहा कि मुझे पहले कंफर्म होने दो, तब जाकर मैं यहाँ इसको छोड़ूंगा। कंफर्म कैसे होगा? तीनों ने मिलकर यहाँ उसकी लाश को पहले सोफे से नीचे गिराया और तीनों ही मिलकर यहाँ इयन के सिर के ऊपर लात ही लात मारने लगे। आप सोच कर देखिए, इतनी ज्यादा लातें इन तीनों ने मिलकर इयन के सर के ऊपर मारे, बेचारे के लाश के ऊपर मारी कि यहाँ उसकी खोपड़ी चकनाचूर हो चुकी थी, उसके दिमाग के लोथड़े बाहर आ चुके थे, उसका दिमाग लिटरली बाहर अब इधर-उधर फैला हुआ था, इधर-उधर उसके टुकड़े पड़े थे। लेकिन अभी भी यहाँ जॉन को कंफर्म नहीं हुआ कि इयन मर चुका है। उसने कहा कि नहीं रुको, मुझे अभी भी लग रहा है कि ये शायद यहीं जिंदा है और जस्ट मरने का नाटक कर रहा है, ये डेविड भी मरने का नाटक कर रहा है, ये इयन भी, मुझे पहले कंफर्म हो जाने दो। आप सोच कर देखिए उसने कंफर्म होने के लिए क्या किया होगा। वो सीधा वहां से उठकर किचन में गया, वहां उसने एक पतीला गैस के ऊपर रखा और पतीले में पानी भर दिया और उस पानी को उबालने लगा। तीनों यहाँ मिलकर अब पानी उबलने की वेट कर रहे थे और इस वेट में जब पानी उबल गया, वो पानी के उस पतीले को उठाकर लेकर आया और उसने कहा अपनी माँ को और जिमी को कि कोई भी व्यक्ति कितना ही ड्रामा क्यों ना कर रहा हो, अगर हम उसके मुंह के ऊपर उबलता हुआ पानी डालें तो ऑब्वियसली वो उछल कर पड़ेगा, अगर जिंदा होगा तो, अगर मर चुका होगा तो उसका तो कोई इलाज ही नहीं है। सोच कर देखिए यहाँ दो व्यक्ति जो पहले ही बुरी तरह से मारे जाने की वजह से दम तोड़ चुके थे, उनके मुंह के ऊपर उनको नीचे लिटाकर उबलता हुआ पानी उनके ऊपर डाला गया, सिर्फ ये कंफर्म करने के लिए कि आखिर ये मरे हैं या नहीं। सोच कर देखिए यहाँ ये तीनों जो बातें कर रहे थे आपस में, वो बातें अंदर बंद कमरे में एंथनी भी सुन रहा था, क्योंकि अगला नंबर अब एंथनी का ही होने वाला था। पानी डालने के बाद अब तीनों इस पॉइंट पर ये आ चुके थे कि इयन और डेविड मर चुके हैं और अब बारी है एंथनी की। तीनों ने अपना मुंह उस दरवाजे की तरफ किया जिसके पिछली तरफ यहाँ एंथनी ने खुद को बंद किया हुआ था। ये तीनों अब उस दरवाजे के पास पहुंचे और दरवाजे को खटखटाने लगे। नहीं, वो बड़ी बड़ी नहीं कर रहे थे, वो एंथनी को बाहर बुला रहे थे कि आजा हम तेरे साथ कुछ नहीं करेंगे। सोच कर देखिए यहाँ एंथनी को वो कैसी गोलियां दे रहे थे। लेकिन यहाँ एंथनी ने दरवाजा नहीं खोला। जॉन और जिमी ने अब उस दरवाजे को धक्का देना शुरू कर दिया। एडिथ भी यहाँ लाते मार रही थी कि कहीं से वो दरवाज़ा टूट जाए, लेकिन वो दरवाज़ा थोड़ा मजबूत था, वो दरवाज़ा नहीं टूटा। तब यहाँ पर इन तीनों को साइड में ही पड़ी हुई एक इलेक्ट्रिक ड्रिल दिख गई और इन्होंने सोचा कि इस इलेक्ट्रिक ड्रिल की वजह से हम इस दरवाजे को तोड़ सकते हैं। दरवाजे को तो नहीं तोड़ सकते, हम इस लॉक, ये जो लगा हुआ है, इस लॉक को ही पकड़कर बाहर निकाल सकते हैं। तब यहाँ जॉन ने इलेक्ट्रिक ड्रिल का तार उस प्लग में लगाया और खुद यहाँ ड्रिल पकड़कर अब उस लॉक के अंदर चलाने लगा और लॉक के अंदर चलाने के बाद वो लॉक टूट चुका था और फाइनली अब ये दरवाज़ा खुला।
दरवाजे के पीछे यहाँ ड्रेसिंग टेबल वगैरह और भी सामान रखे हुए थे ताकि वो दरवाज़ा मुश्किल से खुले, लेकिन इन तीनों ने धक्का दे देकर दे देकर वो सारा सामान हटा दिया और फाइनली वो दरवाज़ा खुला। अंदर यहाँ एंथनी मौजूद था, बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, लेकिन जैसे ही यहाँ वो दरवाज़ा खुला, एंथनी बहुत तेज रफ्तार से अपना पूरा जोर इकट्ठा करके उसने यहाँ इस रफ्तार के अंदर लगा दिया और वो ऐसे भागा उस कमरे से जैसे उसने कोई भूत वूत देख लिया हो। अपने आप को बचाने के लिए वो कुछ तो करता ही वो यहाँ इन तीनों को ऐसे धक्का देकर इस कमरे से बाहर की तरफ भागा और अब इस पूरे फ्लैट के अंदर पकड़म पकड़ाई शुरू होने वाली थी इन तीनों और एंथनी के बीच में। एंथनी आगे आगे इस फ्लैट के अंदर भाग रहा था, इनको चकमा दे रहा था, बेचारा फिसल के ये भी गिर जाता, ये तीनों भी फिसल फिसल कर गिर रहे थे। और फिसलते किस चीज़ के ऊपर? ऑब्वियसली खून के ऊपर, क्योंकि यहाँ इस पूरे घर में इतनी भसड़ मची हुई थी कि हर जगह खून ही खून था। दो दो लाशें यहाँ बिछी हुई थी, दोनों लाशों का खून एक एक बूंद तक बाहर निकल चुका था। खैर यहाँ गिरते पड़ते वो एंथनी का पीछा कर ही रहे थे। तब यहाँ पर एडिथ और जॉन ने कहा कि हमने तो हमारा काम कर दिया है जिमी, अब तुम्हारी बारी है। जॉन के दोस्त ने यहाँ कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इस एंथनी को तो मैं ही देखूंगा, ये मेरा शिकार है। एडिथ और जॉन साइड में खड़े हो गए। तब यहाँ जिमी उस एंथनी के पीछे पूरे घर के अंदर अब पकड़म पकड़ाई खेलने लगे। एंथनी हाथ ही नहीं आ रहा था, हाथ आता तो वो छुड़वा कर भाग लेता। तब यहाँ पर जिमी ने कहा नहीं, ऐसे नहीं मानेगा। उसने साइड में ही पड़ा हुआ बेसबॉल बैट उठाया और उस बेसबॉल के बैट को हाथ में लेकर अब वो एंथनी के पीछे पड़ चुका था। पूरे घर के अंदर फिर से यहाँ वो जहां भी एंथनी उसके क्लोज आता वो पकड़ कर एक बेसबॉल का बैट उसके सिर में रख देता और सिर में रखते ही बेचारा एंथनी फिर से खुद को बचाकर भागने लगता, भागने लगता। काफ़ी बार, मैं कहूँ तो दर्जनों बार यहाँ पर एंथनी ने अपने शरीर के ऊपर वो बेसबॉल के बैट उस जिमी के हाथों से खाए। तब यहाँ पर बेचारा एंथनी, जो कि बूढ़ा ही हो चुका था ऑब्वियसली, उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इतना तेज़ी से भाग सके और इन तीनों से बच सके कहीं ना कहीं, लेकिन वो नहीं बचा। और यहाँ फाइनली अब इतने ज़्यादा बैट लगने की वजह से वो भी अब ज़मीन पर गिर चुका था। और अब फाइनली जिमी की बारी थी इस एंथनी को भी निपटाने की। जैसे यहाँ एंथनी नीचे गिरा, जिमी उसके ऊपर आकर बैठ गया और उसी बेसबॉल बैट से यहाँ जिमी ने एंथनी का सिर खोल दिया। यहाँ सबसे लंबी और सबसे दर्दनाक मौत बेचारे एंथनी को ही मिली थी, क्योंकि उसके शरीर को बैटों से पहले तो तोड़ा गया था। और इस मर्डर की थोड़ी सी और एक्स्ट्रा डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा आगे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ग्रूसम है। पहले आप यहीं सुन लीजिए कि बैटों से ही यहाँ एंथनी का सिर खोल दिया गया, उसके दिमाग के चिथड़े चिथड़े होकर इधर उधर दीवारों पर लटके हुए थे, क्योंकि वो जिमी 16 साल का लड़का इस बेचारे बुजुर्ग के ऊपर खड़ा होकर उसके सिर के साथ यहाँ बैट बॉल खेल रहा था। एंथनी के सिर के ऊपर इतनी जोर से बेसबॉल बैट का वार करता कि उसके सिर से मांस के टुकड़े बाहर निकलकर दीवारों पर चिपक रहे थे। फाइनली ये काम करने के बाद भी जब यहाँ एंथनी की तो शक्ल भी पहचान में नहीं आ रही थी, तब ये तीनों कंफर्म हो गए कि इन तीनों ने मिलकर बाकी के तीनों का मर्डर कर दिया है। तब यहाँ पर जॉन जिमी के साथ अपनी माँ के पास आया और कहने लगा कि देखो माँ, हमने आपके कहने पर ये दो और मर्डर कर दिए हैं, अब आपका काम है इन तीनों की लाशों को ठिकाने लगाना, इस घर की साफ सफाई करना और खुद को भी बचाना। प्लान आपको बनाना पड़ेगा, हम इस प्लान में आपका कोई साथ नहीं देंगे। सोच कर देखिए, अभी तक जो साथ दे रहा था वो अब अपनी माँ को छोड़कर ऐसे ही जाने वाला था। तब यहाँ पर एडिथ ने कहा ठीक है कोई बात नहीं बच्चों, तुम जाओ, तुम्हारा काम हो गया है, मैं इस चीज़ को देख लूँगी। सोच कर देखिए अब आप यहाँ एडिथ ने क्या किया होगा। तीन दोस्तों की जान लेने के बाद एडिथ ने उस घर में ही मौजूद अलमारी को खोला, कुछ कपड़े यहाँ पर जो औरत के उसने अपने यहाँ रखे हुए थे वो कपड़े बदले, नीट एंड क्लीन, एकदम चिट्टे क्लीन होकर अपने हाथों से पैरों से हर जगह से खून वगैरह साफ करके अपने बाल वगैरह कंघी करके एकदम टिप टॉप रेडी होके वो इस घर में खून से बचते बचाते बाहर निकली और घर के मेन दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया। बिल्डिंग में नीचे गई और वापस ऊपर आई। अब वापस ऊपर अपने उसी फ्लैट में आने की बजाय वो उस फ्लैट के एक पड़ोसी वाले फ्लैट के दरवाजे पर गई और वहां दरवाजा खटखटाने लगी। सोच कर देखिए इस टाइम पर यहाँ रात के तीन बज चुके थे। तब यहाँ एडिथ ने उस पड़ोसी का दरवाजा खटखटाया। नींदों में वो पड़ोसी बेचारा बाहर निकल कर आया और कहने लगा हाँ जी मैडम बताओ। और उस पड़ोसी को देखते यहाँ एडिथ ने रोना शुरू कर दिया। इतने भयंकर तरीके से रोए जा रही थी वो पड़ोसी बेचारा जो नींदों में था उसकी नींद एकदम से खुल गई और पूछने लगा कि बताओ क्या हुआ है। तब यहाँ एडिथ उसे बोलने लगी कि मैं अपने दोस्त के डेविड के फ्लैट में गई थी, इयन और एंथनी की वहाँ लाश ऊपर पड़ी हुई है, मैं तो बहुत ज़्यादा घबरा गया, मेरे साथ चलो एक बार। ये बातें सुनकर यहाँ वो पड़ोसी भी बहुत ज़्यादा हैरान, वो कहने लगा चलो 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 जल्दी चलो। ऊपर जाकर यहाँ उस पड़ोसी ने दरवाज़ा खोला और अंदर का हाल देखकर उसको विश्वास नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ दीवारों का जो रंग था, फर्श का जो रंग था वो दिख ही नहीं रहा था, क्योंकि हर जगह मांस के टुकड़े पड़े हुए थे, हड्डियां पड़ी हुई थी, खून तो आप पूछिए ही मत, हर दीवार पर हर जगह रचा हुआ था। लेकिन यहाँ इस टाइम पर वो पड़ोसी तो इस घर के अंदर जाकर देखने के लिए तैयार था, बट यहाँ एडिथ उसने कहा कि नहीं मैं तो इस घर के अंदर नहीं जाऊंगी, मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। बट यहाँ एडिथ बहुत ज़्यादा चालाक थी, उसने यहाँ पर प्लान कर लिया था पहले से ही कि अपने जो निशान हैं उसने सारे पहले ही यहाँ से घर से मिटा दिए थे। अब वो दोबारा जाती तो हो सकता था कि कहीं ना कहीं उसकी उंगली टच हो जाती तो उसके फिंगरप्रिंट्स वहाँ रह जाते। तब यहाँ उसने कहा कि नहीं मैं तो नहीं जाऊँगी, तुमको अंदर जाना हो तो जाओ, मुझसे तो ये सब नहीं देखा जाएगा। वो व्यक्ति अंदर गया, अंदर का मुआयना लेकर बाहर आया और उसने सीधा ही पुलिस को फ़ोन कर दिया। पुलिस अब मौके पर पहुँच चुकी थी। पुलिस वाले जैसे ही इस घर के अंदर गए, पहला स्टेप ही उनका इस घर के अंदर खून से लथपथ हो चुका था। इतना खून यहाँ इस फर्श के ऊपर पड़ा हुआ था कि अगर वो जूता उठाकर दूसरा स्टेप आगे बढ़ाते तो उनके जूतों से खून टपकने लगता। अभी तक यहाँ एडिथ बिल्कुल शांत खड़ी थी, उसने यहाँ उस पड़ोसी के आगे कोई एक्टिंग नहीं करी, लेकिन जैसे उसने पुलिस वालों को आते हुए देखा वो सीधा जाकर डेविड के ऊपर चिपट गई और उसकी छाती पर सिर रखकर रोने लग गई, डेविड तुम कहाँ चले गए, डेविड मैं तुम्हें बहुत ज्यादा मिस कर रही हूँ, तुम मेरे पार्टनर थे, मैं आज तो जेल से आई थी। ये सब भसड़ उसने यहाँ नाटक करना शुरू कर दिया पुलिस वालों के आगे। अब यहाँ पुलिस वालों ने लिटरली उसको छुड़वाया डेविड से कि कहीं क्राइम सीन बिगड़ ना जाए। तब यहाँ पर रोते रोते यहाँ एडिथ ने डेविड को छोड़ा और लेडीज पुलिस वाले उस एडिथ को साइड में लेकर गए ताकि यहाँ क्राइम सीन को अच्छे से जांचा जा सके। खैर यहाँ पुलिस वालों ने तीनों लाशों को एम्बुलेंस में रखवाकर पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल भिजवा दिया गया।
हॉस्पिटल में जब यहाँ ये लाशें पहुंची तो डॉक्टर हैरान, उन्होंने कहा कि ये क्या भसड़ आ गई, ऐसा तो उन्होंने पहले कभी देखा ही नहीं कि किसी लाश के साथ ऐसा कुछ भी किया जा सकता है। पुलिस वालों ने खुद यहाँ पर कभी ऐसा क्राइम सीन नहीं देखा था, उनके लिए खुद बहुत ज़्यादा नई चीज़ थी। खैर यहाँ जैसे ही वो जांच कर रहे थे उनको याद आया कि वो एक ग्लासगो शहर में रहते हैं और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ग्लासगो उस टाइम पर मर्डर कैपिटल ऑफ यूरोप हुआ करती थी। पूरे यूरोप में इतने कांड नहीं होते थे जितनी अकेली ये ग्लासगो सिटी झेल रही थी। खैर यहाँ उनके लिए तो कोई नई चीज़ नहीं थी, क्राइम सीन ही है, लेकिन ये कुछ अलग क्राइम सीन था। पुलिस वालों ने यहाँ सबूत उतारने शुरू किए और लिटरली यहाँ पर उनको दीवारों पर बाल चिपके हुए मिले और वो बाल किसी और के नहीं बल्कि बेचारे एंथनी के ही थे। बाल यहाँ बहुत सारे नीचे भी पड़े हुए थे। तब यहाँ पुलिस वालों को जांच में पता चला कि जिसने भी इस एंथनी को मारा था वो पीछा कर रहा होगा एंथनी का, क्योंकि एंथनी के फुटस्टेप घर में चारों तरफ थे भागने के और दूसरे पैरों के निशान भी थे। तब यहाँ पुलिस वालों ने समझ लिया कि एंथनी को पकड़ रहा होगा और जैसे ही वो व्यक्ति एंथनी को पकड़ता, उसके सिर को पकड़ता, उसके बाल लिटरली उसके सिर से उखड़ जाते। सोच कर देखिए यहाँ बेचारे एंथनी को कितनी भयंकर मौत दी गई थी। दूसरी तरफ यहाँ पुलिस वालों ने जब दीवारों को देखा तो दीवारों पर ना सिर्फ खून बल्कि मांसों के टुकड़े भी चिपके हुए थे। जब उनको एविडेंस के तौर के ऊपर उठाया गया और जाकर जब फोरेंसिक में जांच करवाई गई तब यहाँ पर पता चला कि ये मांस के टुकड़े आम मांस के टुकड़े नहीं थे बल्कि ये इंसानी दिमाग के टुकड़े थे और अलग-अलग इंसानों के थे। सोच कर देखिए यहाँ डेविड, एंथनी और इयन के दिमाग के टुकड़े किस तरह से दीवारों पर चिपके हुए थे, कितनी भयंकर मौत उन्हें दी गई थी। पुलिस वालों को अब यहाँ थ्योरी भी बनानी थी। एडिथ भी साइड में खड़ी थी और पुलिस वाले अब सोचने लगे कि आखिर कौन कर सकता है। उन्होंने यहाँ पर सुझाव दिया कि जरूर ये जो काम करने वाले होंगे ये तीनों ही कोई आदमी होंगे और वो भी हट्टे कट्टे, जिन्होंने बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ इन तीनों का मर्डर किया है। उनको पहले मर्डर मोटिव भी ढूंढना था और बाद में यहाँ पर मर्डरर को भी ढूंढना था। तब यहाँ पर सबसे पहले एडिथ से भी पूछताछ की गई और कहने लगे कि हाँ बताओ आप डेविड को कैसे जानते हो। तब यहाँ पर एडिथ ने कहा कि मैं तो जस्ट डेविड की दोस्त हूँ, मेरा उससे कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है। पुलिस वालों ने कहा ठीक है कोई बात नहीं। पुलिस यहाँ डेविड की इतिहास में जाने लगी, एंथनी और इयन के भी इतिहास में गई, लेकिन वहाँ उनको कुछ ज़्यादा मिला नहीं। लेकिन डेविड के इतिहास में जाने पर पुलिस वालों को पता लगा कि डेविड की एक और गर्लफ्रेंड हुआ करती थी जिसका नाम था वॉयलेट। वो यहाँ एडिथ से पहले उसकी गर्लफ्रेंड थी। जब जाकर वॉयलेट से पूछताछ की गई तो वॉयलेट ने बताया कि वो बहुत ज़्यादा बुरा हुआ डेविड के साथ, लेकिन यहाँ अब उसकी जो गर्लफ्रेंड है एडिथ, आप उससे जाकर पूछिए। तब यहाँ पर पुलिस वालों ने कहा कि नहीं उसकी वो गर्लफ्रेंड नहीं है, वो तो जस्ट दोस्त है, वो तो बोल रही थी कि मैं तो जस्ट मिलने आई थी। वॉयलेट ने कहा नहीं नहीं मुझे पता है, हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ, आप आस पड़ोस में किसी से भी पूछ लीजिए कि यहाँ एडिथ डेविड की गर्लफ्रेंड थी और यहाँ एडिथ कोई नॉर्मल लड़की नहीं है, इसका जेल में आना जाना है, आप उसी को खंगालिए, आपको कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा। पुलिस को अब यहाँ शक हो चुका था उसकी एक्टिंग के ऊपर जो वो रो रो कर पुलिस को दिखा रही थी। पुलिस वालों ने सीधा ही एडिथ को झपा, अंदर लेकर आए और उससे अब पूछताछ करने लगे। सोचकर देखिए, यहाँ अभी तक ये केस न्यूज़ में भी नहीं आया था। तब यहाँ पर दो दिन बाद ही, इस पूरे कांड के दो दिन बाद ही एक लड़का पुलिस वालों के पास पहुंचा और कहने लगा कि मुझे पता है ये पूरा काम किसने किया है। पुलिस वालों ने कहा, हाँ बता क्या हुआ है, किसने तेरे को क्या बताया है। असल में वो लड़का कहीं और नहीं बल्कि जॉन वाले शेल्टर होम में ही रहा करता था और जॉन का बेड पार्टनर था। जॉन जहां सोया करता था उसी बेड पर वो लड़का भी सोया करता था। और जिस रात वो जॉन जिमी के साथ मिलकर वो कांड बैठा के आया था, जॉन खुद यहाँ नशे में हो चुका था। आते आते उसने दारू पी ली थी और दारू के नशे में आते ही उसने सारा कुछ बक दिया अपने उस दोस्त को, अपने उस बेड पार्टनर को, और बताने लगा कि कैसे कैसे मैं तीन मर्डर करके आया हूँ, अभी अभी मेरे अंदर इतनी पावर आ चुकी है, अब मैं किसी को भी लपेट सकता हूँ। ये चीज़ सुनते ही पहले तो उस दोस्त ने उसके ऊपर विश्वास नहीं किया, लेकिन जब दो दिन बाद वो पुलिस वालों के सामने जाकर बताने लगा कि ऐसे ऐसे जॉन ने उसे बताया था कि वो तीन कांड करके आया है, पुलिस वालों को उसकी बातों पर विश्वास करना पड़ा। पहला तो इसलिए कि अभी तक ये केस न्यूज़ में नहीं आया था तो आखिर इस लड़के को पता कैसे चला कि तीन मर्डर हुए हैं, और दूसरा जो जो डिस्क्रिप्शन ये बता रहा था और जॉन ने जो इसको बताई थी वो बिल्कुल मैच खा रही थी उस क्राइम सीन के साथ। तब यहाँ पर इस लड़के के बयानों पर पुलिस ने जाकर सीधा ही जॉन को झप लिया और जॉन के बयानों पर जिमी को भी झपा गया। तीनों अब यहाँ पुलिस द्वारा झपे जा चुके थे और फाइनली अब इन तीनों से सच निकलवाना था। सच के नाम पर इन तीनों ने लिटरली हक दिया फिर से। इन तीनों ने कहा कि हम तीनों ने एक एक मर्डर किया है। वो ऐसा इसलिए मुझे पता है कि ऐसा इन्होंने क्यों कहा कि ताकि इन तीनों को कम कम सज़ा मिले। अगर यहाँ पर ये तीनों कहते कि हम तीनों ने मिलकर ये तीन मर्डर किए हैं तो हर एक व्यक्ति के ऊपर तीन तीन मर्डर के चार्जेस लगते और उनको ज़्यादा सज़ा मिलती। अब यहाँ इन तीनों ने अपना अपना हिस्सा बांट लिया। तीनों ने कहा कि हम एक एक मर्डर का जो इल्ज़ाम है हम अपने ऊपर लेंगे और इसलिए अब इनको यहाँ पर कोर्ट द्वारा कम सज़ा दी जानी थी। खैर यहाँ पर इन तीनों को कोर्ट में पेश किया गया और तीनों को ही लाइफ इंप्रिजनमेंट दी गई। लाइफ इंप्रिजनमेंट इसलिए कि इन्होंने बहुत ही भयंकर काम किया था, एक केस रेयरेस्ट ऑफ रेयर था। खैर इन तीनों को पैरोल मिल सकती थी। तेरह सालों बाद यहाँ एडिथ पैरोल के लिए अप्लाई कर सकती थी और बारह बारह साल बाद जिमी और जॉन पैरोल के लिए अप्लाई कर सकते थे। अब आप सोचेंगे कि एक साल एक्स्ट्रा एडिथ को क्यों दिया गया जेल में रहने के लिए, तो उसका कारण ये था कि यहाँ एडिथ की वजह से ही ये सारा कांड हुआ। अगर एडिथ वहाँ ना जाती तो ये सारा कांड ही नहीं होता, वो तीनों नहीं मारे जाते। खैर यहाँ पर ये तीनों अजीब ही व्यक्ति थे। ये तीनों जैसे ही उस कोर्ट में आमने सामने एक दूसरे से मिलते तो हाय हेलो करते, ट्रायल में जब कोर्ट में इनकी पेशी होती तब यहाँ एक दूसरे से मिलते तो हाय हेलो करके बात करते, हंस हंस के अपनी सज़ा सुनते और कहते कि कोई दिक्कत नहीं है, काट देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, सब कुछ यहाँ पर उनके हिसाब से ही चल रहा था। तो यहाँ पर सन 2005 में ये सजाएं सुनाई गई थी और सन 2018 में तो मतलब कि 13 साल हो चुके थे, 2018 में एडिथ को पैरोल के लिए अप्लाई कर भी दिया जाना चाहिए था, लेकिन पता नहीं उसने किया है नहीं किया। मैंने बहुत ज़्यादा ढूंढने की कोशिश करी कि एडिथ जेल से बाहर आई है नहीं आई, और अगर आई है तो कहाँ है आज, वो मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश करी लेकिन मुझे पता नहीं चला। हो सकता है वो आज भी जेल में ही वो हो सकता है उसके अब बिहेवियर देख के उससे जेल से बाहर ना निकाला गया हो।
ये केस था house of blood murders का, एक ऐसा ग्रूसम केस जिसकी डिटेल्स बहुत ज़्यादा ग्राफिक हैं। इसकी अगर आप क्राइम सीन की फ़ोटोज़ देखना चाहेंगे तो भी आपको गूगल पर पड़ी हुई मिल जाएंगी। अगर आप वहाँ नहीं देखना चाहते तो मेरे पास कुछ फ़ोटोज़ हैं, वो मैं आपको इंस्टा पर या तो पर्सनली भेज दूंगा या फिर इंस्टा story पर लगा दूंगा। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप मुझे वहाँ फॉलो जरूर कर लें। आज रात को नौ बजे वहाँ story लग जाएगी। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट सुदीप ताज व्लॉग को and comment pick me to get shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।